बिस्मिल्लार ररहम्रहीम ऐलेकुम बैटे अभी हम फोर्थ लेक्शे स्टार्ट करने जा रहे हैं चप्टर नमबर सेवन इसका नेम है अलेक्शिटि अन्ड मगिनेडिजम क्लास फाइव और साइंस का सब्जेक्ट है जो बैटे टॉपिक है अलेक्टिक क्रंट इससे लेकिन आज हमने जो टॉपिक शुरू करना है उसमें एक डिफरेंट टाइप है इसको कहते हैं क्यों कहते हैं इसकी एक्स्प्लेनेशन भी हमें यह दी गई होगी यहां पर तो आप गौर से इसको समझिएगा आपको अच्छे तरीके से यह पता चल देगा यह पता है कभी आपने यह देखा कि बहुत सारे जो खिलोने होते हैं उन पर एक स्वीच होता है जिसको ओन आफ स्विच कहते हैं वैं यू टरन अंडियर स्विच्छ जब आप उसको ओन करते हैं दे स्टार्ड मॉविंग और इसको अफुलना चलना बंद हो जाता है जब उस शुरू कर देता है जो आप उसको आफ करते तो वो बांद हो जाता है यू नो डैट अलेक्ट्रिक सेल और बैटरी इस यूज़ इन दीस ट्वाइज आपको यह पता है कि उस उनमें इलेक्ट्रिक जो सेल्स हैं वो इस्तमाल होते हैं यह बैटरी यूज़ होती है दसेल सप्ल एक इसकी सैड्स है और दूसरी जो है वो नेगटिव और यह यह इसदिसाद की consistent hes को पोजिटि इस्टेंट होता यह कम तादाद में होते हैं अब इसमें होता यह है कि जब हम शनलों ends को आपस में join करते हैं तो क्या होता है कि positive side की तरफ negative side से electron move करना चुरू कर देते हैं ठीक है when both ends are joined through a metal metal wire and a switch जब switch और metal wire के through इनको connect किया रहता है the electron start moving electron move करना चुरू कर देते हैं from negative to positive ठीक है the electron start moving from the end with excess electrons to the end with deficiency of electrons this flow of electrons or charge is called electric current इसको कहते हैं हम बेटा जी electric current कहते हैं यानि flow of charges को ठीक है negative से यानि excess of electrons का deficiency of electronsIAN की तरफ बहना उनको कहते हैं electric current ठीक婞 yeah how of charge called as electric current flow of charges को क्या कहते हैlei पेटा जी electric current कहते हैं a switch is used to control the flow of हích वो जो आफ चार्जिज मटल डड़ा करने लिए अगर हम को आउं कर देते हैं चार्ज बेहना बंद कर देते क्या होते हैं हमारे घर best लाइट अब और और टू रण FAN हम क्या करते हैं स्विच को ON करते हैं लाइट जलाने के लिए या FAN को चलाने के लिए The same switch is used to turn them off और वही switch उनको बंद करने के लिए इस्तमाल होता है Various electric circuits are made for this purpose अच्छा अब इस काम के लिए क्या होते हैं बनाया रहते हैं electric circuit बनाया रहता है जिसकी मदद से यह वाला जो काम है यह उससे लिए रहता है Just simple electric circuit क्या होता है let's make a simple electric circuit एक सादा सा electric circuit बनाते हैं कैसे बनेगा कहता है insert a torch bulb in a holder एक holder में torch bulb लगाना है यह सिरफ DC की बात कर रहे हैं बना रहे हैं ठीक है connect the bulb to a cell or battery through a switch with the help of a metal wire as shown in the figure turn on the switch and observe the bulb does it start glowing क्या इसने जलना चुरू कर दिया है यह देखें यहाँ पर इस activity में अच्छे बटे नाव टन टन दा स्वीच ओफ अप स्विच को बंद कर दें and observe the bulb और बंद को देखें क्या वह अभी भी जल रहा है यह बंद हो गया वाइड इडिट इट स्टॉप ग्लोइंग यह चलना क्यों बंद हो गया क्या तो when the switch is turn on then why does the bulb start glowing रहे चलना शूरू और बंद किया तो पिर क्यों चलना शुरू हो गया कि तलो स्टॉ इसमें से यह बहना शुरू हो जाँ तो इसमें थे हो घर आ घर इस तो उसमें थे वाइन वग्यरा होती है या एक रस्ता प्रवाइड किया जिस से नेक्टिक है और रस्ता भोफ KrANT गारें purple चुरू अधिकस नेख करणा सकते करता है जो कर वह करता हैкий को थीजुन, आप बै Farm डेन फाल याची अगर शिरफ एक इसवत कोसी कहते हैं सब्सक्राइब अगर अगर वो बैटरी बन जाते हैं ठीक है बैटरी उसको फिर हम बोलेंगे अच्छा इसके बाद कहते हैं के नेक्स्ट एड़्यूस एंड़ फिगर डैट बैटरी बाल्ब शन अब है वे वो क्या कहलाते हैं कंपोनेंट्र इन अक्लो सर्कorde करने के हैं अगर जो जो चीज उसमें इस्तेमाल करते हैं उसको कंपोनेंट कहते हैं पॉइंट्ट कॉंटमेपैटर में वह कहता है इफ बैटरी को इफ बैटरी कोनेक्शन और रिवर्ज इन अ क्लो सर्केट अगर इनके को रिवर्स कर दिया रहा है विल दा बल्ग गलो क्या वो करेगा तो यह आपने बताना इसका अंसर आपको क्या लगता है जीचे कमेंट करके दूरूब बताइएगा तब बैटरी इस इनकी डेफिनेशन है वाट डिफाइन बैटरी डिफाइन स्विच ठीक है क्या काम होता है कि इट इस इसी से रिलेटेड बात है और इसी से रिलेटेड यह आपको जल्दी समझा रहा रहेगी क्योंकि यह टॉपिक जो पड़ा है इसमें बहुत सारी बातें इसे रिलेट की गई है यूँ हैव लेंट डैट ऑन टर्निंग दस्विच ऑन स्विच को ऑन करने से सरक्ट बिकम्स कंप्लीट सरक्ट कंप्लीड रहता है और क्लोज क्लोज डूट विच ता क्रंट क्लोज बहुत बहुत से जिसकी वज़ाएं से क्रंट जो है वो फ्लोग करना शुरू कर देता इसमें से और टर्निंग दा स्विच ऑफ स्विच को अगर हम बंद करें तो क्या होगा दा सरक्ट बिकम्स इंकम्प्लीट सरक्ट जो ना मुकमल हो जाएगा और उपन उसको हम कहेंगे सोधा क्रंट स्टॉप स्विलोइंग जो क्रंट है वो चलना बंद हो जाएगा तुरू दा सरकेट सरकेट में इसको क्या हम कहते हैं ओपन सरक्ट कहते हैं आज की वीडियो को बेटा जी हम यहीं पर खतम करते हैं मुझे हमीद है कि यह बातें आपको समझा चुकी ह बताईएगा मैं कोशिश करूँगा आपकी किन्फूजन को दूर करने की तेंक यू वेरी मच